दोस्तों आज के समय में सभी लोग अपने फ़ोन के अंदर गूगल के एप्लीकेशन ही यूज करते हैं। आप किसी का भी स्मार्टफोन देख लें, सभी के अंदर आपको गूगल के एप्लीकेशन ही मिलेंगे। चाहे वो क्रोम ब्राउजर हो गया, यूट्यूब हो गया, मैप हो गया, प्ले स्टोर हो गया, सभी फ़ोन के अंदर आपको ये सारे एप्लीकेशन देखने को जरूर मिलते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि जो हमारे फ़ोन में गूगल एप्लीकेशन होते हैं उसके अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स होते हैं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के Battery Backup को इंक्रीज कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, Battery Backup को इंक्रीज कर सकते हैं। और इस सेटिंग्स को करने के बाद आप अपने फोन को सिर्फ एक बार चार्ज कीजिएगा ना, तो आपका जो फोन है 2 से 3 दिन तक चलेगा लगातार। तो उसके लिए आपको अपने फोन के अंदर कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो सेटिंग्स कौन सा, उसे कैसे यूज करना है, तो video को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए मैं टाइम वेस्ट करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों, सेटिंग्स के बारे में जानते हैं कि किस तरीके से आप अपने फोन के Battery Backup को इंक्रीज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ जो मैं आपको सेटिंग्स बताऊंगा उस सेटिंग्स को आपको अपने फोन के अंदर अप्लाई करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट सेटिंग्स के बारे में। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, हम सभी के फोन के अंदर एक फोल्डर होता है गूगल के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें क्या होता है कि आपको सारे एप्लीकेशन मिल जाएंगे। जो गूगल का एप्लीकेशन होता है वो सारे आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे क्रोम के बारे में, जिससे कि हम ब्राउजिंग करते हैं। कुछ भी अपलोड करना हो, डाउनलोड करना हो तो हम क्रोम ब्राउजर के अंदर ही करते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा सेफ होता है। तो डायरेक्टली आपको क्रोम ब्राउजर के अंदर जाना है। अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको 3 डॉट का ऑप्शन मिलेगा ऊपर में, यहाँ पर आप देख सकते हैं। डायरेक्टली आपको 3 डॉट पर प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स के नाम से, तो डायरेक्टली आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सिंक के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। डायरेक्टली आपको इसके अंदर आना है। ये क्या होता है कि हमारे फोन में ऑन रहता है, जिससे क्या होता है कि आपका फोन अगर बंद भी रहता है ना, तो आपके फोन में प्रोसेसिंग होते रहता है। जो क्रोम ब्राउजर है उसका बैकग्राउंड में प्रोसेसिंग होता रहेगा, सिंक होते रहेगा और धीरे धीरे आपके जो फोन का बैटरी है कंज्यूम हो जाता है और सारा बैटरी आपका खत्म हो जाएगा और आपको खुद भी पता नहीं चलेगा कि मेरे फोन का बैटरी कैसे खत्म हो गया। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ से आपको इसे बंद कर देना है। बंद करने के बाद जितने भी यहाँ पर आपको टिक दिखेंगे सारे को यहाँ से आपको अनटिक कर देना है। जितना भी टिक है सारे को यहाँ से अनटिक करना है। तो सबसे पहला सेटिंग्स आपको ये करना है। उसके बाद मैं आपको दूसरे सेटिंग्स के बारे में बताता हूँ। यहाँ पर डायरेक्टली आपको बैक चलाना है। बैक आने के बाद आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है थीम। यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको थीम पे आ जाना है। ये क्या होता है कि हमारा सिस्टम डिफॉल्ट पर सेट होता है, जिससे क्या होता है कि हमारे जो फोन का बैटरी है ना बहुत ज्यादा ड्रेन होता है, क्योंकि हम कुछ भी ब्राउजिंग करते हैं, कुछ भी डाउनलोड करते हैं, अपलोड करते हैं तो क्रोम ब्राउजर के अंदर ही करते हैं। और मैं आपको पहले ही बोला था कि जो हमारे फोन में व्हाइट लाइट जलता है वो हमारे फोन के बैटरी को सबसे ज्यादा कंज्यूम करता है, क्योंकि व्हाइट लाइट सबसे ज्यादा लाइट करता है और धीरे धीरे आपकी जो फोन का बैटरी है वो कंज्यूम होने लगता है और सारा बैटरी आपका खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डार्क पर सेट करना है। डार्क पर सेट करने के बाद आपके फोन का जो क्रोम ब्राउजर है वो डार्क मोड हो जाएगा और आपके फोन का बैटरी है बहुत ज्यादा सिक्योर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब थर्ड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको क्रोम ब्राउजर के बाहर आ जाना है, आपको गूगल फोल्डर के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम होता है मैप, जिससे क्या होता है कि हम कहीं भी जाते हैं तो मैप का इस्तेमाल कर कर ही जाते हैं, कहीं हम दूर जाते हैं तो मैप का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन क्या होता है कि हम अपने मैप को ऑन किए रहते हैं ना, तो हमारे फ़ोन का बैटरी बहुत ज़्यादा ड्रेन होता है, क्योंकि अगर हम कहीं भी जाते हैं तो हम मैप ऑन कर कर ही जाते हैं, मैप को बंद नहीं करते हैं, क्योंकि हमें रास्ता देखने में आसान पड़ता है। लेकिन ये धीरे धीरे हमारे फ़ोन के बैटरी को बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर लेता है। तो जो मैं आपको सेटिंग्स बताऊंगा उस सेटिंग्स को आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर लीजिएगा। उसके बाद आप कितना भी अपने फ़ोन में मैप को यूज कीजिए तो आपके फ़ोन का बैटरी ड्रेन नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, ऊपर में आपको प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, तो डायरेक्टली आपको प्रोफाइल पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको फोर्थ नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम होता है थीम। यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको थीम पर प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद ये क्या होता है कि ऑलवेज इन लाइट थीम पर सेट होता है। इससे हमारे फोन का बैटरी बहुत ज़्यादा ड्रेन होता है, क्योंकि अगर हम मैप यूज करते हैं तो कम से कम पाँच घंटा छः घंटा यूज करते हैं लगातार। अगर हम कहीं टूर पे जा रहे हैं, लंबा सफर पे जा रहे हैं, तो पाँच घंटा छः घंटा लगातार यूज करते ही हैं। उससे क्या होता है कि आपकी जो फोन का बैटरी है बहुत ज़्यादा ड्रेन होता है और बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, ऑलवेज इन डार्क थीम पर सेट कर देना है। डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है और नीचे सेव का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आप अपने फोन में कितना भी मैप यूज कीजिए, तीन घंटा, चार घंटा, दस घंटा, आपके फोन का बैटरी जल्दी ड्रेन नहीं होगा। तो इस सेटिंग्स को आप अपने फोन में जरूर अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब फोर सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको मिनिमाइज कर कर अपने होम स्क्रीन पे आ जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको गूगल फोल्डर के अंदर आना है। यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन मिलेगा जिसका नाम होता है यूट्यूब। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ज्यादा हम अपने फोन में यूट्यूब ही यूज करते हैं। आप अभी जो वीडियो देख रहे हैं वो यूट्यूब पर ही देख रहे हैं। तो डायरेक्टली आपको यूट्यूब के अंदर आना है, ठीक है। यूट्यूब के अंदर आने के बाद ऊपर में आपको प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको प्रोफाइल पर टैप करना है, ठीक है। प्रोफाइल पर टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स के नाम से, तो आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऊपर में जनरल के नाम से, यहाँ पर देख सकते हैं डायरेक्टली आपको जनरल के अंदर आना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है अपीयरेंस। बहुत कम लोगों को पता है कि अपीयरेंस के अंदर ऐसा सेटिंग्स है जो हमारे फोन के बैटरी को ड्रेन होने से बचाता है। यहाँ पर डायरेक्टली आपको अपीयरेंस के अंदर जाना है और ये क्या होता है कि यूज डिवाइस थीम पर सेट होता है, जिससे क्या होता है कि हमारे जो फोन का बैटरी है ना बहुत ज़्यादा ड्रेन होता है। क्योंकि अगर हम यूट्यूब पे कोई भी वीडियो देखते हैं तो कम से कम तीन घंटा चार घंटा तो लगातार देखते हैं। वैसे में क्या होता है कि आपके जो फोन का बैटरी है बहुत ज़्यादा ड्रेन होता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको डार्क थीम पर टैप करना है। इसके बाद आपके जो फोन का यूट्यूब है वो ब्लैक हो जाएगा और आपको यहाँ पर कुछ भी चेंजिंग देखने को मिलेगा नहीं। जैसा आपका यूट्यूब था सारा वीडियो वैसा ही रहेगा, लेकिन यहाँ पर डार्क थीम हो जाएगा, जिससे आपके फोन का बैटरी ड्रेन नहीं होगा और आपके जो फोन का बैटरी है लंबे समय तक चलेगा। तो ये सेटिंग्स को आप अपने फोन में जरूर कर लीजिएगा, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब फिफ्थ सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको मिनिमाइज आ जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको गूगल फोल्डर के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है प्ले स्टोर। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको प्ले स्टोर के अंदर आना है, ठीक है। इससे हम क्या करते हैं कि हम कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं या फिर कोई भी एप्लीकेशन अपडेट करते हैं, क्योंकि हम अपने फोन में प्ले स्टोर बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। अगर हमें कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करना हो, अपडेट करना हो तो प्ले स्टोर के अंदर ही आते हैं, लेकिन हमारे फोन के बैटरी को भी ये बहुत ज़्यादा ड्रेन करता है। तो जो मैं आपको सेटिंग बताऊंगा उस सेटिंग्स को आप अपने फोन के अंदर अप्लाई कर लीजिएगा, ठीक है। तो डायरेक्टली आपको करना क्या है, आपको प्रोफाइल पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स के नाम से, तो आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जनरल के नाम से, डायरेक्टली आपको जनरल पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है थीम। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको थीम पर प्रेस करना है। ये क्या होता है कि हमारे फोन में लाइट पर सेट होता है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली यहाँ पर आपको डार्क पर सेट कर और यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका जो प्ले स्टोर है वो ब्लैक हो जाएगा। आपका जो प्ले स्टोर है जैसे पहले चल रहा था वैसा ही चलेगा, लेकिन यहाँ पर डार्क हो जाएगा और आपके जो फोन का बैटरी है बहुत ज्यादा सिक्योर हो जाएगा। तो हमें डार्क थीम करने में क्या ऐतराज है, अगर हमारे फोन का बैटरी लंबे समय तक चलेगा तो हमें कोई तो दिक्कत है नहीं, आखिर वही सारा चीज होता है, वही सब एप्लीकेशन होता है। तो आप अपने फोन के अंदर इस सेटिंग्स को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये पांच सेटिंग्स से आप अपने फोन के Battery Backup को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा हम अपने फोन में गूगल एप्लीकेशन यूज करते हैं और आपको गूगल एप्लीकेशन के अंदर ये सारे सेटिंग्स को अप्लाई करना होगा। उसके बाद आप अपने फोन को सिर्फ एक बार चार्ज कीजिएगा तो आपका जो फोन है दो से तीन दिन तक चलने वाला है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि जो मेरे फोन का Battery Backup है कितना ज्यादा बढ़ गया है। डायरेक्टली यहाँ पर मिनिमाइज करते हैं। मिनिमाइज करने के बाद मैं अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाता हूँ, ठीक है। यहाँ डायरेक्टली हम अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाते हैं और यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो बैटरी का ऑप्शन मिलता है सेटिंग्स के अंदर, तो आपको बैटरी का ऑप्शन के अंदर आना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मेरे फोन का बैटरी है छत्तीस परसेंट चार्ज है और जो मेरे फोन का बैटरी चलेगा अभी एक दिन आठ घंटा, यानी कि आप समझ ही सकते हैं अगर सौ परसेंट मेरे फोन का बैटरी होता तो हमारे जो फोन का बैटरी है दो से लेकर तीन दिन तक चलने वाला है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। यहाँ पर सिर्फ छत्तीस परसेंट चार्ज है, फिर भी मेरे फोन का बैटरी एक दिन से ज्यादा चलेगा। तो आप ये पांच सेटिंग्स अपने फोन में जरूर अप्लाई कर लीजिएगा, ठीक है। तो I hope कि आपके लिए video बहुत ज्यादा यूजफुल साबित हो। तो video को लाइक कर दे, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट video में।